Hello friends, this is Panjwani again. Friends, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप यूट्यूब चैनल पे जो वीडियोस पोस्ट करते हो उसके लिए थंबनेल आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, तो मैं जो यूज़ करता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे मैं कैनवा के थ्रू आपको बताऊँगा कि कैसे आप अपने यूट्यूब चैनल के वीडियो के लिए थंबनेल क्रिएट कर सकते हो। अगर आप एक यूट्यूबर हो, वीडियोस पोस्ट करते हो, तो अगर आप एक अट्रैक्टिव थंबनेल बना के उसमें डालोगे तो वो उसमें व्यूज़ आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। मतलब जो भी व्यूअर्स हैं उनको ज़्यादा अट्रैक्शन उससे मिलता है। ओके, तो हमें क्या करना है, वैसे तो मैं कैनवा यूज़ करता हूँ, उसके अलावा कुछ दूसरे टूल्स भी यूज़ कर लेता हूँ, जैसे कि पिक्सार्ट का यूज़ करता हूँ एंड पिक्सल लैब का भी यूज़ करता हूँ। ओके, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो सर्च कर लेना है गूगल पे कैनवा। तो यहाँ पे मैंने लिखा कैनवा लॉगिन कैनवा, जो भी आपको लिखना हो। एंड ये पहला वेबसाइट या दूसरा चले जाओ, किसी पे भी चले जाओ। ठीक है, इस पे चले गए। एंड यहाँ पे आप देखो लॉगिन पे आप क्लिक करोगे, कंटिन्यू विथ ईमेल, फेसबुक या किसी से भी लॉगिन कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया। ठीक है, मैंने अपना अकाउंट सेलेक्ट कर लिया, जीमेल अकाउंट, एंड यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करके मैंने लॉगिन कर लिया। ओके, तो यहाँ पे मेरा लॉगिन हो चुका है। एंड यहाँ पे आप देखो, मैं पहले भी इसको यूज़ करता रहा हूँ, तो जो भी मैंने रिसेंट में बनाए हैं वो सब डिज़ाइन यहाँ पे दिख रहे हैं। ठीक है, मैंने वीडियो भी क्रिएट किया था एंड ये सब थंबनेल्स बनाए हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें, प्रेजेंटेशन, सोशल मीडिया से रिलेटेड जो भी पोस्ट वगैरह बनाने हो, फ्लायर्स बनाने हो, बैनर्स बनाने हो, वो सारी चीज़ें भी यहाँ पे बना सकते हो। ठीक है, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। आप मोर पे क्लिक करोगे तो ये सब यहाँ पे लिखा हुआ है, infographic, photo, collage, desktop wallpaper, graph. तो जो भी आपको इसमें बनाना हो तो आप सिलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो हमें बनाना है यूट्यूब थंबनेल। अगर यहाँ पे आपको दिख रहा है तो अच्छी बात है, नहीं दिख रहा है तो आप क्या करो, यहाँ पे सर्च कर लो। तो मैंने लिखा यूट्यूब थंबनेल। ठीक है, तो यूट्यूब थंबनेल लिख के मैंने यहाँ पे सर्च किया तो आप देखो बहुत सारे थंबनेल के इसने वो दे दिए कि ये ये आप यूज़ कर सकते हो। कुछ इसमें पेड भी आ रहे हैं, ये लिखा हुआ है पेड है, ये लिखा हुआ है प्रो है। प्रो मतलब ये आप अगर यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेते हो तो ये आपको मिलेगा, और ये आपको सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, मतलब आप कुछ अमाउंट पे करके इसको ले सकते हो। ठीक है, तो हमको ये अभी फ्री वाला ले लेते हैं, जैसे मैक्सिमम तो पेड ही आ रहे हैं। ठीक है, ये फ्री है, ये भी फ्री है। ठीक है, कोई सा भी मैं ले सकता हूँ।
ठीक है, कोई स्टार्टिंग में से ही ले लेते हैं, ये वाला ले लेते हैं। ठीक है, ये मैंने ले लिया। एंड उसके बाद जो भी आपका, जो भी आपको टाइटल वगैरह देना हो वो आप दे दो। जैसे मैंने यहाँ पे दे दे दिया how to create YouTube thumbnail. ठीक है, तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन है, ये आप पूरा इसको एडिट कर सकते हो। ठीक है, ये जो भी ऑब्जेक्ट्स आपको दिख रहे हैं, जैसे ये ऑब्जेक्ट है, इसको मुझे डिलीट करना है तो डिलीट कर सकता हूँ, मुझे इसको आगे करना है, पीछे करना है, जो भी करना है मैं कर सकता हूँ। ठीक है, ये टेक्स्ट है, मैंने इसको यहाँ कर दिया। ठीक है, या फिर मुझे इसमें चेंज करना है कंटेंट, तो वो कंटेंट में यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ, A B C X Y Z जो भी लिखना है वो आप लिख सकते हो। इसको कॉपी करके पेस्ट करना है तो कॉपी करके पेस्ट भी कर सकते हो। ठीक है, मैंने सेलेक्ट कर लिया, सपोज़ मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया एंड इसको कॉपी करके पेस्ट कर दिया, तो इसी का एक डुप्लीकेट क्रिएट हो गया। ये मैं कहीं दूसरी जगह पे प्लेस कर सकता हूँ। ठीक है, मुझे इसका कलर चेंज करना है तो सेलेक्ट करके मैं इसका कलर चेंज कर सकता हूँ। ठीक है, तो ये सारे ऑप्शन है। अब ये येलो में येलो हो गया तो वो डिस्प्ले नहीं हो रहा। ठीक है, आपको इसको डिलीट करना है तो आपने सेलेक्ट करके इसको डिलीट कर दिया। ठीक है, एंड ये भी अगर मुझे नहीं चाहिए तो इसको भी मैं हटा देता हूँ। जैसे जैसे आपको डिज़ाइन करना हो, बैकग्राउंड का कलर चेंज करना है, बैकग्राउंड की इमेज चेंज करना है, एंड अगर आपका कोई एलिमेंट, आपको कोई एलिमेंट सर्च करना है, जैसे मुझे यूट्यूब से रिलेटेड कुछ डालना है तो मैंने यहाँ पे सर्च कर लिया यूट्यूब, तो इसमें मुझे एलिमेंट्स में जाके हमें जो भी आइकॉन्स वगैरह होते हैं, रेक्टेंगल्स वगैरह, ये सब मिल जाते हैं। यहाँ पे देखो ग्राफिक्स से रिलेटेड कुछ चाहिए आपको वो सब मिलेगा, फ़ोटोज़ चाहिए वो मिलेगा, वीडियोस चाहिए वो मिलेगा। ऑल पे गए, ये मैंने थंबनेल यहाँ, ये मेरा इमेज मैंने आइकॉन ले लिया, यहाँ पे इसको मैंने थोड़ा साइज छोटा कर दिया, जो भी आपको करना हो वो कर सकते हो। ठीक है, बैकग्राउंड का कलर चेंज करना है, ये इमेज चेंज करना है तो ये भी आप चेंज कर सकते हैं। जैसे मेरे पास कोई, अगर आपको अपने सिस्टम में से कोई इमेज वगैरह अपलोड करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं। सपोज़ इस फ़ोटो की जगह मुझे अपनी फ़ोटो लगाना है, पिक लगाना है, तो अपलोड फाइल्स में जाएंगे। अब मेरे पास अगर डेस्कटॉप पे कहीं पे भी मतलब कोई इमेज वगैरह है, सपोज़ ये मेरे पास एक इमेज है, इसको सेलेक्ट करके मैं वहाँ पे ला सकता हूँ। ठीक है, तो अभी तो मेरे पास ऑलरेडी वहाँ पे इमेजेस डली हुई हैं कुछ, वो मैं ले लेता हूँ। वैसे जहाँ पे भी आपके सिस्टम में इमेज है वो सिलेक्ट करके आप आ, क्लिक करोगे, ओपन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे वो अपलोड हो जाएगा एंड यहाँ पे आपको इस तरीके से डिस्प्ले होने लगेगा। जैसे ये मैंने एक इमेज ऑलरेडी डाल के रखी है, तो ये इमेज मैं यहाँ पे यूज़ करना चाहता हूँ, इस वाली को हटाना चाहता हूँ तो इसको मैंने हटा दिया, मैं अपनी इमेज डालना चाहता हूँ। तो इसको मैंने प्लेस कर दिया जैसा मुझे प्लेस करना हो। ठीक है, जैसा मुझे ठीक लगे उस हिसाब से मैं यहाँ पे उसको प्लेस कर दूँगा। एंड यहाँ पे मैंने सपोज़ ये जैसा जैसा मुझे रखना हो डिज़ाइन, ठीक है, इसका मुझे साइज कम करना है तो ये मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया, साइज कम कर लिया। ठीक है, तो इस तरीके से साइज इसका रिड्यूस हो जाएगा। एंड ऐसा नहीं है कि एक ही सेक्शन आप ले सकते हो, आप यहाँ से टेक्स्ट भी ले सकते हो। टेक्स्ट में जाके आप अलग-अलग टेक्स्ट यहाँ पे आपको मिलते हैं। जैसे मैंने ये वाला टेक्स्ट लिया तो ये इस तरीके से आ गया। अब इसको आप प्लेस कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। ठीक है, इसको मैंने यहाँ पे प्लेस कर लिया। तो जैसे जैसे आप डिज़ाइन करते जाओगे वैसा वैसा ये बनते जाएगा। ये एलिमेंट्स वगैरह जो इसमें पहले से आ रहे हैं वो हटा सकते हो। एंड अगर आपके पास कोई बैकग्राउंड है तो वो भी आप लगा सकते हो। ठीक है, और बैकग्राउंड हम यहाँ से भी ले सकते हैं। ये बैकग्राउंड्स इसमें बहुत सारे दिए हुए हैं। आप देखो कोई बैकग्राउंड अगर आपको लगाना है तो ये बैकग्राउंड यहाँ पे आ गया। ठीक है, तो जो भी आपको सही लगता है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे अलग-अलग बैकग्राउंड्स यहाँ पे आ जाएंगे। किसी किसी में वाटर मार्क दिया है तो अगर आपका आपने सब्सक्राइब किया हुआ है तो वो आप, आपको वाटर मार्क नहीं दिखाएगा, अदरवाइज़ जस्ट वाटर मार्क आएगा, फिर भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, मैंने सपोज़ ये वाला ले लिया। ठीक है, अब सब मुझे इसको डाउनलोड करना है तो ये सब मैंने बताया, ये बहुत सारे ऑप्शंस हैं इसमें। इमेज के कलर वलर चेंज करने तो एडिट इमेज करके आप इसके कलर्स वगैरह चेंज कर सकते हो। ये यहाँ पे दिया हुआ इस तरीके से ये आ गया, ये इस तरीके से आपको डिस्प्ले हो रहा है। ओके, अंडू करना हो तो आप अंडू कर सकते हो, यहाँ पे आपको अंडू का ऑप्शन दिया है। अगर आपका कुछ गलत मिस्टेक हो जाती है तो आप इसको अंडू कर सकते हो। कंट्रोल यहाँ पे क्लिक करके आप इसको कंट्रोल जेड प्रेस करो या फिर यहाँ पे क्लिक करके इसको अंडू कर सकते हो। एंड उसके बाद अगर हम देखें तो किसी चीज़ को अगर बैकग्राउंड में भेजना हो, जैसे इसको मुझे बैकग्राउंड में सेंड सेंड करना है, तो यहाँ पे अभी ऑप्शन बैकग्राउंड का इसमें नहीं दिया है क्योंकि इमेज ऑलरेडी बैकग्राउंड में है। तो किसी भी टेक्स्ट को अगर ऊपर लाना है, जैसे मैंने सपोज़ कोई एलिमेंट में जाके यहाँ पे रेक्टेंगल ले लिया सपोज़ एक, ठीक है, ये बहुत सारे रेक्टेंगल वेक्टेंगल दिए हुए हैं। सपोज़ मैंने यहाँ पे एक रेक्टेंगल लिया एंड इसको यहाँ पे रखता हूँ तो ये देखो टेक्स्ट क्या हो रहा है, छुप रहा है। तो टेक्स्ट को तो मैं ऊपर लाना चाहता हूँ, तो इसको राइट क्लिक करके मैंने क्या कर दिया, सेंड बैकवर्ड कर दिया, तो ये बैकग्राउंड में चले गया हमारा। तो इस तरीके से आप इसको बैकग्राउंड वगैरह में जो टेक्स्ट है उसको डिस्प्ले करने के लिए आप क्या करोगे, इस तरीके से रेक्टेंगल्स वगैरह लगा के इजीली कर सकते हो। ओके, और भी बहुत सारे ऑप्शन है जितना आप करते जाओगे। टेक्स्ट में गए, मोर पे भी बहुत कुछ दिया हुआ है, क्या चार्ट्स वगैरह क्या क्या दिया हुआ है। ओके, तो इतने से आप इजीली थंबनेल बना लोगे। एंड उसके बाद आपको डाउनलोड करना है तो शेयर पे जाके आप यहाँ पे डाउनलोड पे जाओगे एंड यहाँ पे आप डाउनलोड इसको कर सकते हो। अब ये अपग्रेड करने के लिए बोल रहा है क्योंकि इसमें एक प्रीमियम इमेज हमने लगा दी है, ठीक है। फिर भी आप इसको कर सकते हो वाटरमार्क इमेज। अगर प्रीमियम इमेज नहीं यूज़ की होगी तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इमेज प्रीमियम वाली यूज़ कर ली तब भी आप इसको डाउनलोड यहाँ पे डाउनलोड अ फ्री वाटरमार्क ये सब लिख के आया, ये डाउनलोड हो रहा है आपका। पीएनजी क्वालिटी में आप डाउनलोड करो तो ये बेस्ट क्वालिटी यहाँ पे आएगा। उसमें ऑप्शन रहेगा आपको कैसा करना है, तो मैंने पीएनजी में ले लिया एंड बेस्ट क्वालिटी मैंने सेलेक्ट कर लिया था। ओके, तो ये हमारा यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ तो ये कुछ इस तरीके से आ रहा है। अभी तो मैंने ऐसे ही आपको समझाने के लिए डिज़ाइन कर लिया, बाकी मैं जब डिज़ाइन करूँगा तो आराम से बैठ के उसको अच्छे से डिज़ाइन करूँगा अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। तो I hope कि आपको क्लियर हुआ होगा कैसे कैसे कैनवा पे हमें डिज़ाइन करना है थंबनेल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.